दोस्तों, माँ की ममता के आगे देवगण भी नतमस्तक हो जाते हैं। कहते हैं कि माँ की ममता में इतनी शक्ति होती है कि वो अपने बच्चे को यमलोक से भी वापस ला सकती है। ऐसा ही कुछ हुआ जब एक माँ ने अपने एक महीने पहले मरे हुए बेटे को वापस लाने की जिद पकड़ी। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या ये संभव है और अगर हाँ तो कैसे इस माँ ने अपने एक महीने पहले मरे हुए बेटे को वापस जीवित किया। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मध्य प्रदेश के रीवा जिले में एक मां की अनोखी ममता सामने आई है, जब उसके एक महीने पहले बेटे की मौत के बाद मां को अभी भी उम्मीद है कि उसका बेटा जिंदा हो जाएगा, जिसके लिए अब वो भक्ति का सहारा ले रही है। मां ने कहा कि उसकी कुलदेवी उसके सपने में आई थी और कहा कि अगर कब्र की मिट्टी निकालकर पूजा पाठ करो तो शरीर में फिर से जान आ जाएगी। इस सपने को देखने के बाद मां ने कब्र से मिट्टी निकालकर पूजा पाठ शुरू करवाई। अब यह दावा किया जा रहा है कि उस मिट्टी में चमत्कार हुआ है और वह मिट्टी फूल में बदल गई है। दरअसल ये पूरा मामला है सागर थाना क्षेत्र के बक्सर गांव का। यहां रहने वाली ऋतु कोल के चार वर्षीय बेटे की मौत बीमारी के कारण हो गई थी, जिसके बाद उसे संजय गांधी अस्पताल में भर्ती किया गया, जहां उसकी मौत हो गई। मौत के बाद परिवार वालों ने रीति रिवाज के साथ बच्चे के शव को दफना दिया था। इस घटना के एक महीने बाद मां ने दावा किया कि उसका बच्चा उसे सपने में दिखाई देता है। इसके साथ ही उसने कहा कि हमारी कुलदेवी ने आकर यह सपना दिया है कि अगर बच्चे का शव बाहर आ जाए तो उसमें जान आ सकती है। इसके बाद गांव में स्थित मंदिर में भजन और कीर्तन शुरू करवाया और जहां बेटे को दफनाया गया था उस जगह की मिट्टी लाकर रखी गई। इसके बाद दो दिनों तक यहां भजन कीर्तन हुआ और फिर भंडारा करवा दिया गया। दावा किया जा रहा है कि भजन कीर्तन के दौरान कब्र की जो मिट्टी मंदिर में रखी गई थी वह मिट्टी फूल में बदल गई है। कहा जा रहा है यह फूल बाद में हड्डी बनेगा और फिर बच्चे में जान आएगी। माँ को पूरा भरोसा है कि उसे देवी माँ ने ये वरदान दिया है कि उसका बच्चा उसे फिर से मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।